हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम आनंद कुमार है और आज हम जो है डिस्कस करेंगे थर्टी डेज प्लान के बारे में। बिल्कुल जी, अब आपके एग्ज़ाम को लेकर के सिर्फ तीस दिन ही बचे हैं और अभी अभी आपका जो है एडमिशन्स ओपन ही हुए हैं। अभी कुछ दिन पहले ही आपका रिजल्ट आया है, तो अब आपके पास में प्रिपरेशन के लिए बहुत कम टाइम बचा है। अब सवाल यह है कि क्या पढ़ें और क्या ना पढ़ें। अब सवाल बच्चे, कुछ बच्चे तो ये भी यहाँ तक अज्यूम कर बैठे हैं कि अपने सब्जेक्ट में से किन दो सब्जेक्ट के अंदर या एक सब्जेक्ट के अंदर वो बैक ले लें और बाकी सब्जेक्ट को निकाल दें, क्योंकि समय बहुत कम बच चुका है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, ये समय बिल्कुल पैनिक होने का बिल्कुल नहीं है। अगर आपके पास में तीस दिन भी हैं और अगर आप मास्टर प्लान से चलें और एग्जाम ओरिएंटेड अगर आप पढ़ें तो ये तीस दिन आपको सिर्फ और सिर्फ सभी सब्जेक्ट में पास ही नहीं करवाएंगे, बल्कि आपको सिक्सटी परसेंट से अब ला करके खड़ा कर देंगे। क्योंकि आप एक बात तो आप समझ लीजिए और अपने दिमाग में आप बिठा लीजिए, मैं बिल्कुल डरा नहीं रहा, बिल्कुल सच्चाई बता रहा हूं मैं। अगर आपको, अगर आपके पचास परसेंट से कम स्कोर बने ग्रेजुएशन में, ये ध्यान रखना, पचास परसेंट से कम बने तो आप दोबारा ग्रेजुएशन कर लीजिएगा, क्योंकि फिर आपके ग्रेजुएशन का कोई फ़ायदा आपको नहीं मिलेगा। आप किसी भी तरीके के जो है एमबीए एग्ज़ाम या फिर आप जो है अदर एग्ज़ाम, आप जो है बीएड हो गया, प्रोफेशनल कोर्स हो गया, आप उसमें नहीं बैठ सकते अगर आपके ग्रेजुएशन के अंदर पचास परसेंट से बिलो है तो। तो सबसे पहले तो आप एक बात ध्यान रख लीजिएगा। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर सिर्फ पास ही नहीं होना है, अच्छे नंबर से पास होना है। और इतने कंडीशन होने के बाद भी मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि ये तीस दिन के अंदर पॉसिबल है। अगर आप sol की पढ़ाई कर रहे हैं, अगर आप ग्रेजुएशन की पढ़ाई कर रहे हैं, तो तीस दिन के प्लान से आप इसको ईजिली अच्छे मार्क्स से निकाल सकते हो। अब हमें, हमारे पास में अगर मैं बात करूं प्रिंसिपल ऑफ micro economics की, तो जैसे आप देखें कि आपके पास में सिलेबस में क्या-क्या है। सिलेबस की अगर मैं बात करूं डियर, तो सिलेबस में आपके पास में कुल मिलाकर के ये आपको दस चैप्टर आपको देखने को मिल रहे हैं। चैप्टर का अगर आप नाम पढ़ोगे तो सी-, सीधा सीधा नाम आपको ये वही नजर आ रहा है जो कि आपने पहले अपने एकेडमिक में पढ़ा था, तो आपको लग रहा है पढ़ने की नीड नहीं है। लेकिन चलिए बात करते हैं, अगर यहाँ पर problem of scarcity and choice है तो देखिएगा क्वेश्चंस कुछ अलग लेवल का और अलग तरीके से होता है। अगर आपके पास में यहाँ पर, आ, लॉ ऑफ डिमांड है तो डिमांड में आपके पास में क्वेश्चंस बिल्कुल अलग तरीके को देखने को मिलेंगे। अगर कंज्यूमर थ्योरी की बात करूं तो आपके पास में अलग तरह के क्वेश्चन दिखेंगे आपको। आपको यहाँ पर डायमंड वाटर पैराडॉक्स देखने को मिलेगा, आपको, आपको यहाँ पर इनकम सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट देखने को मिल रहा है। आपको यहाँ पर अगर मैं बात करता हूं अगर आप बात करते हैं यहाँ पर हम, तो यहाँ पर आपके पास में पैराडॉक्स इनकम सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट आपको देखने को मिल रहा है। सारे क्वेश्चंस अंदर पूरा derivation of demand curve from indifference curve देखने को मिल रहा है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आपके कंज्यूमर थ्योरी के अंदर, बात अगर हम यूटिलिटी की करते हैं तो आप अगर देखेंगे कॉस्ट के अंदर बिल्कुल अलग question, assumption theory of a firm under perfect competition, demand revenue equilibrium, the firm and short run and long run आपने पढ़ा ही नहीं यहाँ पर पहले। अगर आप कॉस्ट की भी बात करते हैं तो प्रोडक्शन फंक्शन में आप जो प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग फर्म, ये चीज़ें आपने पढ़ी ही नहीं है, जहाँ पर आपको प्रोडक्शन फंक्शन के ऊपर बात करना पड़ेगा। लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन आपने शॉर्ट रन का पढ़ा है, बट यहाँ पर आपको लॉन्ग रन का आपको पढ़ना पड़ेगा, चॉइस ऑफ टेक्नोलॉजी का, ठीक है ना, क्लियर है। कॉस्ट आपने शॉर्ट रन में आपका था पहले, अब आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा लॉन्ग रन। तो जो चीज़ आपको नहीं दिख रही है वही चीज़ आपके एग्जाम में आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो पूरा का पूरा आप देख सकते हैं कि आपके पास में price floor, consumer surplus, producer surplus, ये चीज़ें कहाँ आपको देखने को मिली हैं बताइए। यूटिलिटी चैप्टर है ये जी, यूटिलिटी चैप्टर है। और इसी तरीके से कंज्यूमर थ्योरी के अंदर भी आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि आपके पास में, आ, यूटिलिटी डिमिनिशिंग मार्जिन यूटिलिटी, ये थोड़ा थोड़ा ऊपर ऊपर का आपने पढ़ रखा है, बट आप यहाँ पर जाएँगे तो derivation of demand curve from the indifference curve, ये बिल्कुल नई चीज़ें आपके सामने नजर आएँगी। तो सिलेबस आप अंदर का कंटेंट जब आप खोलने खोलोगे ना तो बिल्कुल हैरान हो जाओगे, स्तंभ हो जाओगे। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आप किस तरीके से आप अपने एग्जाम को क्वालिफाई करेंगे। अब सवाल यहाँ पर यह आ जाता है, क्योंकि समय तो हमारे पास में बचा हुआ है बहुत कम। तो अब आपको समय आ चुका है कि सिर्फ और सिर्फ आप अपने 10 ईयर पे फोकस करें। ये आपके पास में शिवदास का आपके पास में 10 ईयर है, ठीक है ना, मैं ये रिकमेंडेड करूँगा। और आप ये 10 चैप्टर है और आपको, आपको पूरा सिलेबस आपको पता लगेगा क्या है। और इस 10 ईयर में आपके पास में मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी लिखवाऊँगा, क्योंकि हर चैप्टर में आपका 8-10 क्वेश्चन है। तो अगर आपके पास में 10 चैप्टर भी है तो 8 क्वेश्चन इंटू 10 चैप्टर तो 80 क्वेश्चन तो आपके पास में नॉर्मल हो जाते हैं। लेकिन 30 दिन में 80 क्वेश्चन भी आपके लिए पढ़ना मुश्किल है। तो 10 ईयर में हम जो है 30 दिन के अंदर मैं आपको बेस्ट आपको जो है 40 क्वेश्चंस करवाऊँगा, बेस्ट 40 क्वेश्चंस, जिसके अंदर से आपका पूरा पेपर कवर हो जाएगा, ठीक है। और, और विद कॉन्सेप्ट बताऊँगा। और इसके बाद एग्जाम के समय से ठीक इसी कोर्स के अंदर एग्जाम के समय से ठीक मैं आपको 10 दिन पहले फिर मैं इसमें से भी क्वेश्चन को थोड़ा शॉर्ट लिस्ट कर करके और आपको बेस्ट 25 क्वेश्चन बोलूँगा, जिसके अंदर आपका पेपर आपका लगभग लगभग 90% पेपर यहाँ से कवर होगा और 100% पेपर आपका यहाँ से कवर हो जाएगा। तो अभी भी आप सिर्फ इन्हीं क्वेश्चन को कर लेंगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन ये क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ प्रीमियम, क्योंकि पूरा कॉन्सेप्ट से डिटेल में बताना पड़ता है, क्वेश्चन कम है बट समझाएँगे तो पूरा प्रॉपर तरीके से। तो इसके लिए आप प्रीमियम बैच पे जाइए, प्रीमियम बैच पर आपको ये फैसिलिटीज मिल पाएँगे। जैसे जैसे आपको टॉप 25, टॉप 10 क्वेश्चंस आपको मिलेगा, आपको एग्जाम की जो छुट्टियाँ पड़ेंगी उस बीच में मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेकर के सॉल्व करवाऊँगा, सॉल्यूशन बताऊँगा। ये सब बेनिफिट आपको प्रीमियम बैच में भी आपको देखने को मिलेगा। तो आप इस तरीके से आप जाइए और आपका सिर्फ और सिर्फ 30 दिन के अंदर गारंटीड है कि आपका स्कोर बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन आपका बनेगा। ठीक है, तो अभी भी आप जो है बिल्कुल अवेयर हो जाइए, बिल्कुल भी कल पर मत टालिए जी। आपको मैं बता रहा हूं कि पूरा का पूरा आपका एक साल खराब हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। इस बार सेमेस्टर 5 के स्टूडेंट आप, आप कोई सेमेस्टर 1 के स्टूडेंट नहीं है कि आप अगले बार गए और पिछला सेमेस्टर 1 देने को मिल गया दे दिया। अब आपके लिए स्पेशल सेमेस्टर 5, आप जब अगले साल आप जाएंगे सेमेस्टर 6 पर आप जाएंगे, और अगले साल सेमेस्टर 4 और सेमेस्टर 6 से 5 तो है ही नहीं, 5 उससे अगले बार है, तो आप उससे नेक्स्ट ईयर में चले जाएंगे, ग्रेजुएशन आपकी हो गई 4 साल की। समझे या नहीं समझे? तो अब आप कुछ भी रोक नहीं सकते। एक बैक का मतलब हो गया एक साल फेल। इस बार तो बैक का मतलब ही नहीं बनता है अब आपका, मेरी बात समझ रहे हैं? अगर इस बार बैक आ गया तो सेमेस्टर 6 और सेमेस्टर 4 होगा अगली बार, और सेमेस्टर 5 का पेपर तो होगा ही नहीं, सेमेस्टर 5 का पेपर उससे अगली बार होगा, तो एक साल का खराब हो जाएगा। तो बिल्कुल आप सीरियस और अवेयर हो जाइए और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर आप फोकस कीजिए। Thank you बच्चे, thank you so much. 30 days plan है ये, क्लियर है आपको? यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर आपको जो है वो आपके पास में है, वो हाईलाइट आपको कॉन्टैक्ट नंबर हो भी रहा है, नीचे आपके पास डिस्क्रिप्शन पे जरूर जाया करें, वहाँ पे तमाम आपका एप्लीकेशन है, ऐप इंस्टॉल करो, और यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर आपका चल भी रहा है, और वहाँ पर आप देखिए ये कॉन्टैक्ट नंबर है, इस पर आप कॉन्टैक्ट कीजिए, और इस पर कॉन्टैक्ट करने के बाद आप जो है वो आपको प्रॉपर अच्छे से डिटेल में कन्वर्सेशन करके आपको पूरी तरीके से गाइड कर देंगे कैसे करना है और किस तरीके से करना है। ठीक है, यूट्यूब पे मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि इस समय मैं 50 घंटे या 40 घंटे मैं और यहाँ पर ले-, दे, दे पाऊँ, क्योंकि इस समय जो बच्चे एनरोल हो रहे हैं उनका टाइम से पहले कोर्स कवर करना बहुत जरूरी है। Thank you बच्चे, thank you so much.